जय। श्री सतगुरु महाराज की जय। श्री बाबा दयाराम साहेब आपकी सदा ही जय। श्री महाराज ज्वारदास साहेब आपकी सदा ही जय। श्री महाराज राम रतन दास साहेब आपकी सदा ही जय। परम श्रद्धेय आत्म संबंधी श्री राजी महाराज के लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, आप समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। लाडले सुंदर साथ जी, धामधनी की अपरंपार कृपा हम सुंदर साथ पे बरस रही है और धामधनी हमें परम धाम के सुख देने के लिए इत ही बैठे जागे घर धाम, यहीं बैठे बैठे हमें परम धाम में जगाने के लिए ये तारतम वाणी की चर्चा का रसपान करा रहे हैं। लाडले सुंदर साथ जी, धनी जी की मेहर पल पल हम पे बढ़ती चली जा रही है। कहते हैं ना, जो मेरी ठाड़ी रहे तो मेहर मापी जाए, मेर पल में बढ़े कोट गुनी, सो क्यों मेहरे मेहर मपाए। कृपा एक ऐसी चीज है कि वो रुक ही नहीं रही, जो मैं ठाड़ी रहे। महामती कहते हैं मेहर रुके तो मेहर को नापा जाए, पर मेहर पल में बढ़े कोट गुनी। मेहर एक पल के अंदर ब्रह्मात्माओं पर करोड़ गुना बढ़ती है, सो क्यों मेहरे मेहर मपाए। उस कृपा का हम कैसे मापें, क्योंकि धामधनी की कृपा से के बिना शिवजी कहते हैं धड़ से सिर कोई न्यारा करे तो आधा लुगा मुख से ना निकसे। बहुत बड़ी बात कही कि धड़ से सिर कोई न्यारा करे, अगर हमारे धड़ से शीश को अलग कोई कर दे और कहे कि ब्रह्म के बारे में एक शब्द बोलो, तो एक शब्द भी कोई ब्रह्म के बारे में बोल नहीं सकता। लेकिन लाडले सुंदर साथ जी, ये धनी जी की कृपा है जो हम समस्त सुंदर साथ इस वाणी का रसपान कर रहे हैं। आइए लाडले साथ सुंदर साथ जी, हम वंदना के साथ फिर थोड़ा वाणी का गायन करके फिर चर्चा शुरू करते हैं। श्री वंदो सती गुरु चरण को करूं सो प्रेम प्रणाम, आशो भरण मंगल करन श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूल पति श्री मेहराज सुना, तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूं प्रणाम, पल पल करूं प्रणाम। श्री प्राणनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज। मैं आधीन करनी नहीं, बाहें ग्रहे की लाज। ज्यारे धनी धनवट करें, त्यारे बल बैरी ना हरे। वली गया काम सराणे चढ़े, मन चितव्या कारज सरे, मन चितव्या कारज सरे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। सुंदर साथ जी, ए गुण देखो रे मेरे धनिए किए अलेखे, मेरे धनिए किए अलेखे। लाडले सुंदर साथ जी, गुण कहते हैं कृपा को, और श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं, सुंदर साथ जी ए गुण देखो रे, ए सुंदर साथ जी मेरे प्रीतम की, मेरी धनी की कृपा को तो देखो आप। सुंदर साथ जी ए गुण देखो रे, मेरे धनिए की अलेखे। मेरे प्रीतम ने, मेरे धनी ने जो हमारे ऊपर गुण किए हैं, जो हमारे ऊपर कृपा की है ना, सुंदर साथ जी बार बार श्री इंद्रावती जी की आत्म बार बार महामती हमसे कह रही हैं कि ए सुंदर साथ जी, धनी के गुण को तो देखो, धनी के गुण की मैं क्या कहूं, इन अवगुण पर एते गुण। श्री महामत कहे इन दुल्हे पर मैं वारी वारी जाऊं दुल्हन। धनी के गुण की मैं क्या कहूं। महामती जी कहती हैं कि मेरे धनी ने जो मेरे पर मेहर कर रखी है, सबसे बड़ी कृपा कि ऐसी माया के अंदर हम सब आत्माएं मोह सागर के अंदर बैठी और धाम धनी ने अपनी रूह श्यामा जी को भेज दिया हमें जगाने के लिए। और ऐसी श्यामा जी महारानी तारतम लेके हम ब्रह्म आत्माओं के लिए इस जागनी ब्रह्मांड के अंदर पधारी।
और हमें बिन कसनी बिन भजन दियो धाम धनी खसम, बिना कसनी के बिना भजन के सीधा ही तारतम मंत्र दे के निजानंद संप्रदाय के अंदर, हक सुभान के दिल के अंदर हमारा एडमिशन करवा दिया। ये तारतम क्या करता है? जब हमें तारतम मिल जाता है तो हमारा निजानंद संप्रदाय में एडमिशन हो जाता है, है ना लाडले सुंदर साथ जी। तो धामधनी कह रही है कि ए सुंदर साथ जी, धनी के गुण तो देखो, धनी के गुण की मैं क्या कहूं, धनी की कृपा की मैं क्या बात करूं, इन अवगुण पर एते गुण, हमारे अंदर रोम रोम कई कोट अवगुण, ऐसी मैं गुनेगार, ये तो कही मैं गिनती पर गुने को नहीं शुमार। हमारे रोम रोम के अंदर रोम रोम कई कोट अवगुण। ध्यान से सुनना सुंदर साथ जी, हमें कोई हमारी एक गलती बता दे ना कि आपने बाकी सब अच्छा है पर आपके अंदर ना ये बहुत बड़ी कमी है, एक ज्यादा नहीं बताई, एक कमी है आपके अंदर, तो हम कभी भी उस कमी को सुनने के लिए तैयार ही नहीं होते कि मेरे अंदर और कमी। लेकिन हम श्री इंद्रावती जी की आत्म को देखें, वो क्या कह रही हैं, हम क्या कह रहे हैं। वो कह रही हैं कि रोम रोम कई कोट अवगुण। वो कह रही हैं, वो फरमा रही हैं वाणी के अंदर कि मेरे एक रोम के अंदर कई करोड़ों अवगुण हैं। समझे? रोम रोम, हर रोम रोम के अंदर करोड़ों अवगुण हैं, ऐसी मैं गुनेगार। हम कहते हैं मैंने कौन सा गुनाह कर लिया, मैंने कौन सा अपराध कर लिया, मेरे अंदर क्या कमी है, है ना, मैंने क्या गलती कर ली। लेकिन हम अपनी तुलना करें कि हम, हम कैसे हैं, हम क्या बात करते हैं कि हमारे अंदर कोई कमी नहीं है ना। और श्री इंद्रावती जी की आत्म कह रही हैं कि ए लाडले सुंदर साथ जी, रोम रोम कई कोट अवगुण, ऐसी मैं गुनेगार, ये तो कही मैं गिनती। कहते हो सकता है मेरे रोम गिने जा सकते हो, क्योंकि हमारे शरीर पे जो रोए होते हैं ना, समझ रहे हो, जो रोए होते हैं, रोम होते हैं। श्री इंद्रावती जी कहती हैं एक रोम में करोड़ों अवगुण, रोम रोम कई कोट अवगुण, ऐसी मैं गुनेगार, ये तो कहीं मैं गिनती, ये तो फिर भी मैं गिनती बता रही हूं, पर गुने को नहीं शुमार, मेरे गुनाहों का कोई शुमार ही नहीं है। और फिर देखो आगे उन्होंने क्या कहा, क्या फरमाया कि रोम रोम सूली चढ़ूं, मेरे गुनाह धनी इतने हैं, मेरे अंदर अवगुण इतने हैं, रोम रोम सूले चढ़ूं। मैं एक सुआ होता है ना जो बोरी सीने वाला, उस सुए को अच्छे से लाल कर लूं भट्टी के अंदर, ध्यान से सुनना, एकदम लाल कर लूं, रोम रोम सूली चढ़ूं, हर रोम के अंदर मैं वो लाल सुआ अंदर बाहर कर दूं, सब अंग निकसे फूट। और कहते मेरे हर रोम के ऊपर फाले पड़ जाएं, एक एक रोम के ऊपर। ऐसी करूं जो आपसे तो भी अवगुण एक ना छूट। श्री इंद्रावती जी ने कहा, ए धनी, ए मेरे प्रीतम, मेरे अंदर कितने अवगुण हैं, एक एक रोम में करोड़ों करोड़ों अवगुण, और मैं हर रोम के वो सुआ आर पार कर दूं और फिर उसमें फाले निकल आए। फिर इसके बाद कहती हैं कि माहे भरूं मिर्च और लून, फिर मैं फालों के अंदर क्या भर दूं, नमक और मिर्च की मुट्ठी इकट्ठी कर लूं और उसके ऊपर लगा दूं अच्छे से। जो फाले पड़े, जिसकी चमड़ी उतर गई, उसके ऊपर मैं नमक और मिर्च लगा दूं पूरी की पूरी। विचार कीजिए, एक जरा सा उंगली पे कट लगा होता है ना, चाकू से लग जाए तो हम नमक डालने लगे ना किसी चीज में, तो वो हमारा छोटा सा कट जल उठता है, है ना। फिर हमें जल्दी से पानी में हाथ डालना पड़ता है। और श्री इंद्रावती जी की स्थिति देखिए कैसे वो कह रही हैं। विचार कीजिए सुंदर साथ जी कि माहे भरूं मिर्च और लून, फिर एक बार नहीं कहा, एक बार नहीं कहा, कह रही है कई कोट बेर ऐसी करूं। ऐसा मैं कितनी बार करूं अपने साथ, अपने स्तन के साथ ऐसा कितनी बार करूं, कई कोट बेर ऐसी करूं तो भी ना छूटे एक खून। एक बार नहीं, मैं करोड़ों बार अपने साथ रोज ऐसे करूं ना, रोज, तब भी धनी मेरे गुण अवगुण है ना जो, <clears throat> वो कम होने वाले नहीं है।
मेरे अंदर इतने अवगुण है धनी। <clears throat> और कहा, ए ना ही अवगुण और जो मेरे तो लेप बज्जर, ए विद सोई जानसी जाकी अंतर खुली नजर। ए ना ही अवगुण और जो। फिर श्री इंद्रावती जी की गरीबी देखिए, कैसे धनी से बात करती हैं। धनी जी से कहती है, ए ना ही अवगुण और जो, ए मेरे वाला जी, ए मेरे प्रीतम, ग्यारह हजार नौ सौ नड़िनवे आत्माओं के अंदर इतने अवगुण नहीं है, मेरे अवगुण उनके जैसे नहीं है। ए ना ही अवगुण और जो, मेरे तो लेप बज्जर, ए धनी ए प्रीतम, मेरे लेप बज्जर अवगुण है। लेप बज्जर की का एग्जाम्पल भी दिया, दृष्टांत भी दिया। ध्यान से सुनना, सुनोगे तो जीवन पर्यंत आपके हृदय में बैठ जाएगा और लेप बज्जर अक्षर को कभी भूल नहीं सकोगे कि लेप बज्जर क्या होता है। श्री इंद्रावती जी धनी जी के सामने क्या कह रही हैं? ए नाही अवगुण और जो मेरे तो लेप बज्जर, ए विद सोई जानसी जाकी अंतर खुली नजर। ए धनी मेरे लेप बज्जर अवगुण है। अब आप लेप बज्जर की बात सुनिए। प्राचीन काल में कोई बच्चा पैदा हुआ और उसकी पीठ के ऊपर पीछे जुड़वा एक और साथ के साथ इकट्ठा इकट्ठे दोनों होते हैं। एक पीठ के ऊपर पीछे चिपका हुआ था, मुख उसका आगे, पूरे हाथ पैर, ये पीठ पीठ और कमर एक पीछे से कर दी और बाकी हाथ पैर अलग हैं। ध्यान से सुनना। वो जो पीछे लटका हुआ है वो ना अपना खुद भोजन का इंतजाम कर सकता है। जो पीछे लटका हुआ है, जो बोझे की तरह पीछे पीठ पे लटका हुआ है, ना वो अपने आप खा सकता है ना ल्या सकता है। वो सारा का सारा बोझा किसके ऊपर? जिसकी पीठ पे वो बच्चा पीछे से लटका हुआ है। और उसने कह दिया कि ए पूर्ण ब्रह्म परमात्मा, क्योंकि पहले वो रोज भिक्षा मांगने के लिए जाता था, उसको भूख लगी होती पीछे वाले को, आगे वाले को नींद आ रही होती, तो वो पीछे वाला उसके बाल खींच के कहता कि खड़े हो, मुझे भूख लगी है, चलो सो क्यों रहे हो, मुझे भूख लगी है, चलो खा, भोजन मांग के लाते हैं कहीं से, चलो भोजन मांग के लाए, मुझे भूख लगी है। तो वो उसके कारण उठ के जाता। ठीक है, ना खाने देता, ना पीने देता, ना सोने देता, ना आराम करने देता। तो उस बच्चे ने जब वो बड़ा हुआ तो बड़ा होके उसने कह दिया कि पूर्ण ब्रह्म परमात्मा, तेरे पास इससे बड़ी तो सजा हो ही नहीं सकती जो सजा तूने मेरे को दी है। मेरे लेप बज्जर अवगुण थे, तूने मुझे इतनी बड़ी सजा दी है कि मैं ना बैठ सकता हूं, ना खा सकता हूं, ना पी सकता हूं अपनी मर्जी से, ना मर्जी से सो सकता हूं। इससे बड़ी सजा तेरे पास है ही नहीं, ये तेरे पास सबसे बड़ी सजा है जो तूने मुझे दी है। पूर्ण ब्रह्म परमात्मा ने सोचा कि ओ, ये इसको बड़ी कह रही है सजा, इसको कह रहा है बड़ी सजा, अभी तो ये मांग के लाता है, वो खा लेता है, हैं? अब क्या हुआ, वो जो पीछे लटका हुआ था ना, वो मर गया। अब तक तो गांव में जाता था मांग के, सब लोग तरस करके दया करके उसको रोटी देते कि एक का बोझ नहीं, इसने दो का बोझ उठा रखा है। उसको रोटी मिल जाती, खाने को बहुत कुछ मिल जाता। लेकिन अब क्या हुआ, अब वो पीछे वाला का काम तमाम हो गया। अब वो किसी के घर गांव में मांगने के लिए जाता है, तो जब मांगने के लिए जाता है तो उसको पत्थरों से मारते हैं लोग, क्योंकि पीछे वाले में बदबू आने लग गई। और जैसे ही बदबू आने लगी, धीरे धीरे वो पीछे वाला गलने लगा, सड़ने लगा। तो वो हाथ जोड़ के कहता है, ए परमात्मा, तेरे पास इससे भी बड़ी सजा हो सकती है। अब मैं कभी नहीं कहूंगा कि मेरे जैसे सजा तूने शायद ही किसी को दी हो। अब मैं ये कहूंगा कि तेरे पास इससे भी बड़ी कोई सजा हो सकती है। ये लेप बज्जर मेरे अवगुण थे जिसने, जिसके कारण मुझे सजा मिली। लाडले सुंदर साथ जी, श्री इंद्रावती जी की आत्म ने कहा, ए धनी, ए नाही अवगुण और जो मेरे तो लेप बज्जर, मैंने तो उसकी तरह लेप बज्जर अवगुण किए हुए हैं। ए विद सोई जानसी जाकी अंतर खुली नजर। ये वो समझेगा जिसकी आत्म दृष्टि खुल गई कि अवगुण क्या होते हैं और धनी की कृपा क्या चीज होती है, धाम धनी की कृपा क्या चीज है और हमारे अंदर अवगुण कितने हैं, है ना। तो श्री इंद्रावती जी की आत्म ने, महामती ने एक प्रकरण में कहा जो हम गा रहे थे, सुंदर साथ जी ए गुण देखो रे मेरे धनिए किए अलेखे, मेरे धनिए किए अलेखे। सुंदर साथ जी ए गुण देखो रे मेरे धनिए किए अलेखे, मेरे धनिए किए अलेखे। क्यों न छोड़े माया हमको, हम भी छोड़ी ना जाए। क्यों न छोड़े माया हमको, हम भी छोड़ी ना जाए। अरस परस भाई पहले बजर में, सो मेरे धनिए दई छुट काए। सुंदर साथ जी ए गुण देखो रे मेरे धनिए किए अलेखे, मेरे धनिए किए अलेखे। कोई ना निकसिया इन माया से, अवल से ती आज दिन। ए धनी, इस माया से शुरू से लेके आज तक कोई नहीं निकल सका, और आपकी कृपा देखिए हम तारे चौदह भवन। इसलिए श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती है कि ऐ मेरे प्रीतम, ऐ मेरे धनी, मैं अपने अवगुणों की क्या बात करूं, और ऐ धनी आपके जो गुण हैं उन गुणों के ऊपर प्रकाश हिंदी में प्रकाश डालती हैं कि ए लाडले सुंदर साथ जी, आपन में बैठे आधार, खेल दिखाया खोल के द्वार। कहते लाडले सुंदर साथ जी, वो प्राणों के नाथ, वो प्रीतम हमारे हृदय के अंदर आके साक्षात विराजमान हो गए और विराजमान होके और हमें हमारी आंखें खोल के और हमें खेल दिखा रहे हैं, हमें पहचान करा रहे हैं कि ए लाडले सुंदर साथ जी, अब माया कोटान कोट करे प्रकार। और श्री महामती जी कहती हैं, श्री इंद्रावती जी की आत्म, कि माया करोड़ों यत्न क्यों ना लगा दे, अब माया कोटान कोट करे प्रकार। कहते वो सतगुरु देवचंद्र जी महाराज, वो मेरे प्रीतम मेरे हृदय में आके साक्षात विराजमान हो गए हैं। अब माया करोड़ों यत्न लगाए, है ना, तो इस साथ को न छोड़ो निर्धार। धनी की कृपा देखो, है ना, पीयू पांच बेर हम वास्ते सागर में डारिया आप। पांच बार हमारे लिए धाम के धनी इस मोह सागर के अंदर, इस संसार के अंदर चल के आए और अब पांचवी बार किनके अंदर आके बैठे हैं? श्री इंद्रावती जी की आत्म के अंदर। कहती है देखिए सुंदर साथ जी, धनी के गुण देखिए कि किस प्रकार धनी हमारे पर कृपा किए जा रही है। कहते हैं गुण धनी के याद कर और पकड़ पिया के पाए, सुख के बैठ सुखपाल में तो देसी वतन पहुंचाए। ऐ मेरी लाडली आत्म, तुझे कुछ याद ही करना है तो धनी के गुणों को याद कर, गुण धनी के याद कर। धनी ने मेरे ऊपर क्या क्या कृपा की, कैसे मेरे प्राणों के प्रीतम हमारे साथ ब्रज में साथ रहे, रास में हमें महारास खिलाया और फिर सतगुरु देवचंद्र जी बन के तारतम मंत्र लेके आ गए। फिर स्वामी श्री प्राणनाथ जी के स्वरूप में आए। ए लाडले सुंदर साथ जी, कहते हैं कि ए सुंदर साथ जी, अब माया कोटान कोट करे प्रकार। माया करोड़ों करोड़ों अपने अलग अलग तरीके दिखाए तो इत साथ को ना छोड़ूं निर्धार। देखिए ये कृपा है धामधनी की के महामती कह रही हैं कि चाहे माया कितना भी यत्न लगाए, पर लाडले सुंदर साथ जी, मैं आपको कभी भी इस माया के अंदर अब नहीं छोड़ूंगी। ऐसे पूर्ण ब्रह्म अक्षरातीत धाम दुल्हा हक की सूरत निष्कलंक बुद्ध अवतार महामती स्वामी श्री प्राणनाथ जी, जो आप श्री इंद्रावती जी की आत्म हमारे लिए कितनी चिंता कर रहे हैं और हमें कुछ लेना देना ही नहीं है कि वाणी के अंदर वो क्या क्या हमारे लिए कह रहे हैं, किस प्रकार से हमें जगाने के लिए यत्न कर रहे हैं, प्रयत्न कर रहे हैं। बुलाए सैयों को चले वतन, क्यों ना होए जो कहे वचन।
कहते, ए सुंदर साथ जी, प्रीतम अक्षरातीत ने ब्रह्मात्माओं को निज धाम की राह दिखाई। सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज ने, और अब वो मेरे हृदय के अंदर आके साक्षात विराजमान हो गई हैं। है ना? मन के मनोरथ पूर्ण कर, नेचे धनी ले चलसी घर। ए लाडले सुंदर साथ जी, जो सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज हमें बुलाने के लिए आए, जिनको धनी ने कहा था, ल्याओ बुलाए तुम रू अल्लाह, जो रूहे मेरी आशिक रबद किया प्यार वास्ते, कहियो कहलाया हक। उनको भेजा था कि बुला के ले आओ तो कहने बुलाए सैयों को चले वतन। समझ सुंदर साथ को बुलाते हुए वो अपने घर घर कौन सा हो गया? श्री इंद्रावती जी का हृदय, है ना? क्यों ना होए जो कहे वचन, जो वचन सदगुरु जी ने कहे वो कैसे पूरे नहीं होंगे? मन के मनोरथ पूर्ण कर, कहते वो सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज जो मेरे हृदय के अंदर आके साक्षात विराजमान हो गए हैं, वो सारे हमारे मन के मनोरथ को पूर्ण करेंगे। नेचे धनी ले चलसी घर। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं, लाडले सुंदर साथ जी, जो सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज हमें बुलाने के लिए आए हैं इस जागनी ब्रह्मांड में, वो पहले हमारे सारे मन के मनोरथ पूर्ण करके और फिर वो अपने घर परमधाम लेके जाएँगे। अब जो आपन हो ये सन्मुख, श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती है, लाडले सुंदर साथ जी, अगर आज भी हम सन्मुख हो जाएँ, क्योंकि हम विमुख हो ना, हमने माया की तरफ़ मुख कर रखा है, हम माया की तरफ़ दौड़ रहे हैं, है ना सुंदर साथ जी। और धा, धामधनी फरमा रहे हैं, अब जो आपन हो ये सन्मुख, अगर अब भी हम धनी के सन्मुख हो जाएँ तो धनी बहुत विध पावे सुख। श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती है, ए लाडले सुंदर साथ जी, अगर अब भी आप धनी के सन्मुख हो जाओ तो धाम धनी को बड़ा सुख मिलेगा। कई विध दया साथ पर कर, कहते कितने प्रकार की दया हम सुंदर साथ पर उन्होंने की, सब विध के सुख देवे फेर। कितनी बड़ी कृपा करी। पहले चौंतीस वर्ष तक श्री पाँच नवतनपुरी धाम के अंदर हम ब्रह्म आत्माओं को जगाने के लिए, पहचान कराने के लिए सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज वाणी चर्चा की अमृत वर्षा करते रहे। और जब देखा कि अभी सुंदर साथ नहीं जगा, तो वो ही सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज दूसरे तन में श्री इंद्रावती जी के अंदर आके साक्षात विराजमान हो गए। तो कह रही हैं, फेर कर भलो आयो अवसर। अब श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं, लाडले सुंदर साथ जी, दोबारा सुनहरा मौका मिला है, है ना। खुले भाग धनी चित में धर। ऐ मेरे लाडले सुंदर साथ जी, धामधनी को हृदय में धारण करो, भाग्य उदय हो जाएंगे। प्रीतम को जो हृदय में धारण करेगा, जो हृदय के अंदर चितवन के द्वारा, ध्यान के द्वारा उनके स्वरूप को, उनकी शोभा को, उनके श्रृंगार को अपने हृदय में विराजमान करेगा, तो कहते खुले भाग धनी चित में धर। अरे भाग्य उदय हुए हैं, ऐसे धाम धनी को, ऐसे प्रीतम को अपने हृदय में बैठा ले। आपने छोड़ने ना करे संसार। श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं, सुंदर साथ जी, अपने तो संसार छोड़ना नहीं चाहते, अपने तो संसार की मोह रूपी डोरी के अंदर इस प्रकार बंध चुके हैं जिसको हम छोड़ना नहीं चाहते। पर धनी धाम विछोआ ना सहे लगार। देखिए सुंदर साथ जी, धनी का प्यार। श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं कि हम संसार नहीं छोड़ना चाहते, और धाम के धनी कहते हैं मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। आपसे माया नहीं छूट रही ना, कोई बात नहीं, लेकिन मैं माया के अंदर आपको छोड़ के कभी भी नहीं जाऊंगा। मैं तब तक नहीं जाऊंगा जब तक आप सब आत्माएं जग नहीं जाओगी। संग लाए हैं संग ले जाएंगे, संग ले आए हैं संग ले जाएंगे, ईमान कायम रखना, धनी के सन मुख रहना, पिया के सन मुख रहना, धनी के सन मुख रहना। संग लाए हैं संग ले जाएंगे, ईमान कायम रखना, धनी के सन मुख रहना, पिया के सन मुख रहना, धनी के सन मुख रहना। लाडले सुंदर साथ जी, धामधनी फरमा रहे हैं कि आपने छोड़ने ना करे संसार, पर, पर धनी धाम बिछुआ ना सहे लगार। अपने संसार नहीं छोड़ना चाहते, और धामधनी ने निश्चित कर लिया कि मैं परम धाम की आत्माओं को जागृत किए बिना, परम धाम ले जाए बिना, इस मोह माया के अंदर कभी भी छोड़ के नहीं जाऊंगा।
हम आए एते काम, ब्रह्म सृष्टि ले जाने घर धाम। श्री इंद्रावती जी की आत्म आप प्राणनाथ जी फरमाते हैं, हम तो इतने ही काम के लिए आए हैं, परम धाम की आत्माओं को परम धाम ले जाने के लिए। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। आइए लाडले सुंदर साथ जी, समय हो गए, हम चौपाई दोहराएँ। पर धनी धाम विछोआ ना सहे लगार। लगार का मतलब होता है रंचक मात्र, रंचक मात्र भी हमारा विछोड़ा सहन नहीं करते। फेर कर भलो आयो अवसर, खुले भाग धनी चित में धर। आपने छोड़ने ना करे संसार, पर धनी धाम विछोआ ना सहे लगार। पर धनी धाम विछोआ ना सहे लगार। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। समस्त सुंदर साथ जो फेसबुक पे सुन रहे हैं वाणी चर्चा, इधर जूम पे सुन रहे हैं, समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। मैं आभारी हूँ श्री एच के एल आहूजा जी की, मनीष जी की, समस्त सुंदर साथ की, जो ये वाणी चर्चा का सुख आनंद ले रही हैं और मुझे भी मिल रहा है। प्रणाम जी।
आधा घंटा तक वाणी चर्चा का सुख। इस कलयुग में आज के प्रभाव में जहाँ माया कदम कदम पर हम आप सबको परेशान कर रही है, एक भी घर ऐसा छूटा नहीं है जिसके अंदर माया का प्रकोप नहीं है, पर फिर भी आधा घंटा परम सामान्य परमविदुषी_बहन_शारदा प्रणामी एक एक शब्द बार बार ठोक ठोक कर सुना सुना कर समझा समझा कर कि प्राणनाथ जी आपके अंदर आकर आधा घंटा विराजमान हो जाते महाराज जवाहरदास जी, और आप ये अमृत रस पान करा रही हैं और कर रही हैं। आपको भी लाभ है और हम सबको भी लाभ है। ये राज्य की मेहर है, ये आपकी हम सब पर कृपा है और ये कृपा बनाए रखना। कल शनिवार है, कल वाणी चर्चा के साथ बच्चों का कार्यक्रम भी है। तो आइए अब भजनों की ओर चलें। हमारे सुभाष आहूजा जी तैयार हैं। सुभाष आहूजा।